और हाँ भाई सच एक प्रॉब्लम हो गई है, और एक्चुअल में वो छोटी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। कुछ टाइम तक पहले तक मुझे वो चीज़ याद थी बट मेरे दिमाग से निकल गई, और अगर वो चीज़ अब नहीं होती है तो भाई हमारा ट्रिप कंटिन्यू करना बहुत मुश्किल हो जाएगा आगे। सड़कें तो भाई नो डाउट बैंकॉक की बहुत तगड़ी बनी हुई है, मतलब सिटी के अंदर अंदर भी प्रॉपर भाई सिक्स लेन हाईवे निकाल रखे है। देख रहे हो थ्री लेन पे हम चल रहे हैं, थ्री लेन उधर की तरफ है। सही में अगर आप एक इंटरनेशनल Road Trip कर रहे हो ना तो ये वाली गलती ज़िंदगी में मत करना जो हमने करी, जिसकी वजह से अब ये ट्रिप छोड़ के हमें इंडिया जाना पड़ रहा है वापस। सोसाइटीज़ के बाहर ना भाई देखो इस तरह के गार्ड लगे हुए हैं, जो भी गाड़ियाँ सोसाइटी में घुसना है ना तो यही रुकवाते हैं बाकी बाकी गाड़ियों को, ताकि अंदर बंदा घुस सके। आखिरी बार देख लो भाई स्कॉर्पियो को, क्योंकि अब इसको thailand में ही हम टाटा बाय बाय करके वापस जा रहे हैं भैया ट्रिप छोड़ के इंडिया। तो जी ये है नाना प्लाजा, आप देख सकते हो, बट यहाँ तो भाई चेकिंग चल रही है, आईडी प्रूफ मांग रहे हैं। तो भाई ये आ चुके हम कस्टम बिल्डिंग के अंदर, मतलब ये बहुत बड़ा ना ऐसे कंपार्टमेंट, कंपार्टमेंट क्या बोलते हैं इसे, मतलब एरिया बना हुआ है, समझ रहे हो। और यहाँ पे पार्किंग है, तो अपना गाड़ी खड़ी कर देते हैं, फिर थोड़ा पैदल पैदल जाना पड़ेगा 200-300 मीटर की। ये है भाई देखो पूरा एरिया। अब ये बिल्डिंग किस चीज़ की है ये तो नहीं पता, बट हमें वहाँ से आगे जाना है और उधर कस्टम ऑफिस है। मतलब काफ़ी बड़ा एरिया है ये, पूरा गवर्नमेंट बिल्डिंग ही है यहाँ। अच्छा हाँ सच में ये तो बताना भूल गया कस्टम ऑफिस आए क्यों है। एक्चुअल में ना thailand में जब हमने एंट्री करी तो भाई गाड़ी का ना उन्होंने एक डॉक्यूमेंट बना के दिया था जिसके अकॉर्डिंग हम 30 दिन ही thailand में गाड़ी चला सकते हैं और हमें चाहिए थोड़ा ज़्यादा, तो बस उसी डॉक्यूमेंट को एक्सटेंड करवाने के लिए यहाँ पे आए हैं। साढ़े चार बजे तक का टाइम है। अब let's see भाई, अभी तो दो ही बजे है दोपहर के, हो जाएगा तो बढ़िया आज ही, क्योंकि मुझे डर ये है कि अगर ये आज ही एक्सटेंड करेंगे ना तो भाई फिर एक महीने के लिए करेंगे, बट हमें चाहिए एक महीने से थोड़ा और ज़्यादा। तो देखते हैं अगर ये कहेंगे बाद में आना तो फिर हम 10-11 तारीख के आसपास बढ़वाएंगे, ताकि फिर अगली 10 तक मिल जाए सीधा। तो भाई ये मिल गई है, देखो लिखा हुआ है द कस्टम डिपार्टमेंट। कितनी बड़ी बिल्डिंग है भाई इनकी, ये देखना, ओए होए अलग से ही बना रखी है मॉडर्न पूरी। गर्मी बहुत है भाई, हालत ख़राब हो रही है सही में, यहाँ तो चलने में भी ना तो गला और सूख गया, पानी भी नहीं लाए। बिल्डिंग तो भाई मुझे बंद लग रही है, जैसे रेनोवेशन का काम वाम चल रहा हो यहाँ पे, पता नहीं। तो भाई फाइनली ये वाली बिल्डिंग है और इसके थर्ड फ्लोर पे जाना है हमें, कस्टम फॉर्मेलिटी सब डिवीजन। चलो बहुत भटक गए, इतनी गर्मी हो रही है, हालत ख़राब हो गई अंदर चल चल के। चार बिल्डिंगों में जा चुके, फिर वो कहीं ना कहीं भेज देते इधर उधर।
होपफुली अब ये लास्ट बिल्डिंग हो। चलो भाई प्रोसीजर का काम जो है वो शुरू हो गया है। यहाँ पे ऑफिसर है वो फोटो ले रहे हैं, उनकी शक्ल दिखा नहीं सकता, मना किया उन्होंने, बट फोटोग्राफ के बाद अपना एक्सटेंड हो जाएगा। चलो भाई अब जो टेंशन थी अपनी वो निपट गई है। पर अब और वो भी पता है एक्सटेंड कब तक का मिला है भाई, तेईस अप्रैल तक, बाईस अप्रैल तक का। तो मस्त अपना भाई हम जितने भी दिन thailand जो है वो घूम सकते हैं, क्योंकि अभी हमें मिला था तेईस मार्च तक का, और अब इन्होंने सीधा एक महीना और एक्सटेंड कर दिया उस वाली डेट से। तो बेसिकली अब अप्रैल तक मिल गया अपने को तेईस बाईस तारीख। बहुत सही है भाई, दो महीना thailand घूम सकते हैं, बीच में इंडिया भी जाना पड़ा तो जा पाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। गाड़ी की टेंशन खत्म ना। और वीज़ा तो मेरे पास है ही भाई ऑलरेडी अप्रैल तक का, सोहन का एक्सपायर हो जाएगा वो तो फिर ले ही लेंगे, वीज़ा फ्री हो चुका है क्योंकि अब कसम से भाई बैंड बज गई गर्मी में। आज तो दो बजे आए थे और चार बजने वाले हैं, पूरे दो घंटे लग गए, बट फाइनली एक्सटेंशन मिल चुका है अपना बाईस अप्रैल तक का, तो कोई टेंशन नहीं। और भाई मैं ना जितने भी देश की गवर्नमेंट ही अगर वीडियो देख रही है, मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा जितने भी आपके डिपार्टमेंट है ना, जो लोग फॉरेनर से डील करते हैं वहाँ पे ना यंग लोगों को बिठाओ, यंग भी लड़के नहीं लड़कियों को बिठाओ, यंग लड़कियों को, क्योंकि भाई एक तो उन्हें इंग्लिश अच्छे से आती होगी, वो बात कर पाएंगी। जैसे यहाँ पे भी थी वो यंग थी काफ़ी, मतलब होंगी तीस बत्तीस की मेन, तीस बत्तीस से भी कम ही थी, पर उनको इंग्लिश अच्छे से आती थी तो इतनी दिक्कत नहीं हुई। दूसरी चीज़ है भाई यंग लड़कियां ना थोड़ी पोलाइट होती है, जो आंटी टाइप होती है ना चालीस पैंतालीस पचास साल की, वो पड़े पता नहीं भाई उनका चिड़चिड़ापन पहले ही होता है, उनसे कुछ पूछ लो ना ऐसे ऐसे शक्लें बनाएंगे टेढ़ी मेढ़ी। और यंग लड़कियाँ थोड़ी पोलाइटली हेल्पफुल ज़्यादा रहती है। तो जिन जहाँ भी डिपार्टमेंट में फॉरेनर्स के साथ डील करना है, लड़कियों को ही रखो वहाँ पे और यंग लड़कियों को रखो जिनको इंग्लिश अच्छे से आती हो, ताकि हम जैसे फॉरेनर्स का एक्सपीरियंस जो है ना वो स्मूथ रहे भाई, फालतू के हमें डंडे ना पड़े। तो बिल्डिंग नंबर एट है, अगर आपको एक्सटेंड करवाना है तो बिल्डिंग एट की थर्ड फ्लोर पे चले जाना, और यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर को फर्स्ट फ्लोर बोलते हैं, तो थर्ड की जगह थर्ड में मत चले जाना। एक्चुअल में जो इंडिया के हिसाब से सेकंड फ्लोर हुई, ग्राउंड फर्स्ट सेकंड, इनके हिसाब से वो थर्ड फ्लोर है, वहाँ पे आपको मिल जाएगा कस्टम डिपार्टमेंट, उन्होंने बढ़ा दिया है। तो सुपर नाइस एक्सपीरियंस, कोई पैसे नहीं लिए, कोई कुछ नहीं, कोई रिश्वत नहीं भाई, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट, मज़े से अब हम बल्ले बल्ले कर सकते हैं। हाँ भाई सच एक प्रॉब्लम हो गई है, और एक्चुअल में वो छोटी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। कुछ टाइम तक पहले तक मुझे वो चीज़ याद थी बट मेरे दिमाग से निकल गई, और अगर वो चीज़ अब नहीं होती है तो भाई हमारा ट्रिप कंटिन्यू करना बहुत मुश्किल हो जाएगा आगे, और उस चीज़ को करने के लिए भाई इंडिया जाना पड़ेगा। तो कल, कल तो नहीं, हाँ कल शायद से, कल या परसों में भाई इंडिया भागना पड़ेगा। फ़्लाइट देखता हूँ, होटल जाके बुक करता हूँ, क्योंकि वो काम करवाना भाई बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी। उसके बिना ना हमें कंबोडिया एंट्री देगा और ऊपर से हम thailand में भी फंस सकते हैं। तो वो क्या चीज़ है वो मैं अभी डिस्क्लोज़ नहीं करना चाहता, जब तक मैं इंडिया पहुंच के वो काम करवा नहीं लेता तब आपको बताऊंगा। बट अट्ठानवे परसेंट तो यही हो रहा है कि अभी हम बैंकॉक से पटाया ना जाके भाई वापस से इंडिया ही जाएंगे शायद से। यार दिमाग ख़राब हो रहा है थोड़ा सा ना, मतलब क्या बताऊँ, मतलब मेरे समझ नहीं आ रहा मेरे दिमाग से निकल कैसे गया। और दूसरी चीज़ सिंगापुर वीज़ा भी लेना है तो इंडिया जाना ही पड़ता है, thailand से पता नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा, तो वो तो अलग बात है। ये पता नहीं भाई सिटी के अंदर अंदर टोल टैक्स क्या कर रहे हैं, पचास बात देने पड़ेंगे इनको। फोर व्हीलर वो देखो लिखा हुआ फिफ्टी बात। Thank you.
कोई बैरिकेड नहीं होता भाई यहाँ पे, बस ये टिकट ही काट देते हैं, पता नहीं क्यों। जैसे हम गुड़गांव से दिल्ली जाते हैं ना तो कैब वालों को भरना पड़ता है, उसी तरह से यहाँ सब गाड़ियों को भरना पड़ता है, पचास साठ ऐसे अलग अलग जगहों पे। तो मोटे मोटे तो टोल टैक्स कोई नहीं है यहाँ पे, बट वैसे ये इस टाइप के आ जाते हैं। हाँ तो मैं कह रहा था इंडिया की फ़्लाइट बुक करनी पड़ेगी मुझे, और उससे पहले भाई गाड़ी का जुगाड़ करना पड़ेगा कि गाड़ी खड़ी कहाँ करके जानी है, क्योंकि इस बार सोहन भी चलेगा, क्यों भाई, है ना। एक तो इसके, हाँ इसकी फर्स्ट फ्लाइट भी होने वाली है। दो रीज़न है इसके जाने के, एक तो इसके घर में शादी है, वहाँ जाना है इसको, ग्यारह तारीख की है, ग्यारह तारीख की शादी है, वहाँ जाना है। मैंने कहा चलो फिर चले जाना बढ़िया, क्योंकि इसको भी तीन महीने हो गए निकले हुए। मैं तो इंडिया जा चुका हूँ एक बार बीच में, तो एक बार ये भी हो जाएगा। और दूसरी चीज़ सिंगापुर वीज़ा इसका भी लगवाना है, तो इसका भी इंडिया में होना ज़रूरी है, पासपोर्ट भी होना ज़रूरी है इसका, बिना इसके तो वीज़ा लगेगा नहीं। तो इसलिए मैंने कहा ले ही चलते हैं, यहाँ भी पंद्रह दिन रहेगा, होटल का खर्चा होएगा, खाने का भी खर्चा होएगा, उतने में इसकी फ़्लाइट ही हो जाएगी, आने जाने की तो टेंशन की बात नहीं है। पर गाड़ी का जुगाड़ करना पड़ेगा कि किसी सेफ एरिया में गाड़ी को पार्क करके तब हम जाए इंडिया, क्योंकि भाई मैं जाऊंगा अभी तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दस से पंद्रह दिन के लिए जाऊंगा, क्योंकि वो काम होने में ही छः से सात दिन लगेंगे। फिर सिंगापुर वीज़ा भी अप्लाई करना है, तीन चार दिन उसमें भी लगेंगे। और फिर होली भी आ रही है तेईस या चौबीस तारीख की, तो होली भी मैंने कहा फिर इंडिया में ही मना के आएंगे। प्लस एक और भाई काम बहुत ज़्यादा गंदा फंस गया हमारा, वो है कि जो मेरा दूसरा चैनल है ना anmol jaiswal टेक चैनल, उसके लिए ना हम टोटल थर्टी वीडियो शूट करके आए थे कि आराम से चार महीने का बैकअप चल जाएगा। बट ऑलरेडी हमें सवा तीन महीने हो चुके हैं और हमारे शूट में से ना चार से पाँच वीडियोस जो है वो गायब हो गई है। मतलब हमने लास्ट दिन आने से पहले शूट तो करी थी, इन भाई साहब ने कहा मैं कॉपी करूंगा, बट वो कॉपी कहाँ हुई, किसके पास है, राहुल कह रहा मेरे पास नहीं है, हमारे पास भी नहीं है, किसी पीसी में भी नहीं है, किसी कार्ड में भी नहीं है वो चार वीडियोज़ का फुटेज। तो अब वो चार वीडियोस का बैकअप हमारा गया, जिसकी वजह से हमारी वीडियोस खत्म हो चुकी है उस चैनल के लिए। तो मुझे इंडिया जाके अब ऑफिस सेटअप हो ही चुका, आपको ऑफिस का भी टूर दूंगा जाके। तो शूट करने पड़ेंगे कम से कम दस से बारह, ताकि आने वाले दो ढाई महीने अभी ये ट्रिप और चलेगी। मलेशिया है, सिंगापुर है, इंडोनेशिया है, फिर कंबोडिया भी है, तो शूट तो करना पड़ेगा भाई। मतलब एक बार में घर जाके बहुत सारे काम है, ऊपर से कंस्ट्रक्शन चल रही है उसका भी थोड़ा सा देख लूँगा। बट ये सब तो चलो फिर भी भाई छोड़ो, बट जो मेन काम के लिए जा रहा हूँ ना वो मैं आपको इंडिया जाके ही बताऊंगा जब वो काम हो जाएगा। क्योंकि भाई सही में अगर आप एक इंटरनेशनल road Trip कर रहे हो ना, तो ये वाली गलती ज़िंदगी में मत करना जो हमने करी, जिसकी वजह से अब ये ट्रिप छोड़ के हमें इंडिया जाना पड़ रहा है वापस, फालतू की फ़्लाइट का खर्चा वगैरह वगैरह जो भी है। चलो ठीक है, अभी गाड़ी का जुगाड़ करते हैं, फ़ोन लगाता हूँ कुछ दोस्तों को, रिश्तेदारों को, कोई हो अगर यहाँ बैंकॉक में तो उनके वहाँ पे हम खड़ी कर सकें, क्योंकि इंडियन कम्युनिटी बहुत है भाई बैंकॉक में, कोई ना कोई अपना जानकार निकल ही जाएगा जिनके यहाँ पे हम गाड़ी सेफली पार्क करके जा सकें। सड़कें तो भाई नो डाउट बैंकॉक की बहुत तगड़ी बनी हुई है, मतलब सिटी के अंदर अंदर भी प्रॉपर भाई सिक्स लेन हाईवे निकाल रखे है, देख रहे हो थ्री लेन पे हम चल रहे हैं, थ्री लेन उधर की तरफ है। और यहाँ रूल्स इंडिया वाली है, मैंने आपको बताया हुआ है बहुत बार ये चीज़, तो इसलिए मैं अपना स्लो लेन में चला रहा हूँ लेफ्ट वाली में। अगर मुझे ओवरटेक करना है तो मैं बीच वाली या राइट लेन को यूज़ कर सकता हूँ, बट अभी ओवरटेक नहीं करना। अब मुझे लेना पड़ेगा भाई बीच वाली में, क्योंकि लेफ्ट से ट्रैफिक कट रहा है ना इधर, तो इनको जगह देनी चाहिए भाई थोड़ी सी।
बट सही है भाई, यहाँ पे ना ट्रैफिक वगैरह रूल्स फॉलो करते हैं ऑलमोस्ट सब लोग, कोई भी ऐसे ज़्यादा लेन वेन नहीं तोड़ता, जब ओवरटेक करना हो तभी लेन तोड़ते हैं, वरना जिगजैग जिगजैग वाला चलाने का रिवाज नहीं है यहाँ। और आज ही ना भाई हमारे साथ एक पुलिस के लेके सीन हुआ है जो मैं अभी तो नहीं बता सकता, लेकिन जब thailand की वीडियोस ख़त्म, मतलब हम thailand से एग्जिट कर लेंगे ना कंबोडिया में, ये नहीं कंबोडिया से ही वापस thailand ही आना है, जब हम मलेशिया एंटर कर रहे होंगे उस टाइम पे आपको बताऊंगा। मेरे पास फुटेजेस भी है कि बहुत बुरा एक्सपीरियंस हुआ भाई यहाँ की पुलिस के साथ ना हमारा, तो वो सब मैं आपको दिखाऊंगा कैसे उन चीज़ों से बचा जाए, बट अभी इस वीडियो में नहीं, थोड़ा वेट करो उसके लिए, ओके। तो अभी एक मार्केट है भाई अपने होटल के पास में ही, जो बिग सी हम आए थे ना कल, उसी के जस्ट बाहर खड़े हैं हम। तो यहाँ पे भी काफ़ी सारी चीज़ें मिल रही है, देख लेते हैं थोड़ा बहुत। मैंने कहा लास्ट दिन है बैंकॉक में, उसके बाद इंडिया जा रहे हैं इतने दिन के लिए, तो कुछ देखते चले आओ।
The next morning.
तो भाई आज थोड़ा जल्दी उठ गया क्योंकि कल जल्दी सो भी गया था, भूख लग पड़ी सुबह सुबह, तो मंगवा ली है छोले भटूरे की दो प्लेट। ओ भाई साहब उठ जाओ उठ जाओ, सुबह हो गई। ये लो छोले भटूरे, ये डालो फटाफट, आओ जल्दी आ जाओ। जाओ क्या कर दिया, बंद कर दिया, आ जाओ छोले भटूरे डालो, लाए हैं ऑर्डर करे हैं। बड़े दिन हो गए भाई वही सब्जियां सब्जियां खाए जा रहे थे, मैंने कहा कुछ अलग खा लिया जाए छोले भटूरे, क्योंकि कल तो भाई फाइनली हम निकल जाएंगे इंडिया। जी हाँ, मैंने फ़्लाइट बुक कर दी है यहाँ से अपना सात तारीख की, तो सात तारीख की तीन बजे की दोपहर तीन या साढ़े तीन की फ़्लाइट है, जो इंडिया के छः बजे पहुँचा देगी। तो इंडिया के डेढ़ बजे चलेगी यहाँ से, और यहाँ से छः बजे पहुँचा देगी, जबकि यहाँ के तीन साढ़े तीन चलेगी, और डेढ़ घंटे का फ़र्क है ना टाइम का। तो आज हमें जाना है भाई अपनी गाड़ी का जुगाड़ करने पार्किंग में। एक दो लोगों से बात हुई है, उनमें से एक के साथ शायद से फाइनल हो गया है भाई। उनका एक अपार्टमेंट है, वो गुड़गांव से ही है, और मेन बात है हमारे घर के काफ़ी पास ही रहते हैं गुड़गांव में। तो वो फ़िलहाल thailand में रह रहे हैं, उनका अपार्टमेंट है यहाँ पे ना, तो उनके अपार्टमेंट की जो बिल्डिंग है उनकी पार्किंग में खड़ी कर देंगे गाड़ी। तो यहाँ से एक घंटे की ड्राइव है लगभग, जाना पड़ेगा, गाड़ी छोड़ के आएंगे। उसके बाद ये जो बैग वैग है भाई सारे पैक करके फाइनल हम निकल जाएंगे कल एयरपोर्ट सुबह और अपने इंडिया। आ जाओ, शर्मा क्या रहे हो, देख कैसे छुप रहा है, शर्म करो शर्म। कल ना जल्दी ठंडी करने के लिए फ्रीजर में रखी थी बोतल, भाई साहब पत्थर बन गए देखना। ओ भाई साहब थोड़ी देर बाहर रखेंगे तो कोई नहीं पिघल जाएगी। लो जी लो, छोले भटूरे अपने आ गए हैं। छोले भी सही है, भटूरे भी सही है, थोड़े ऑयली है ज़्यादा बट ठीक है। और साथ में भाई पता नहीं किस चीज़ का सहारा है, लग तो गाजर का है बट कह नहीं सकते। और ये खीरा प्याज। चलो जी नहा धो के रेडी हो गए हैं अपनी scorpio-n को छोड़ने के लिए। और ये टी शर्टें शर्टें रख लिया एक्स्ट्रा, क्योंकि मेरे को दो तीन ब्रांड की वीडियो शूट करनी है, तो अलग अलग कपड़ों में करनी पड़ेगी। तो रास्ते में चलते चलते भाई ये शूट भी हो जाएंगे। बाकी बैग ऑलमोस्ट पैक है, एक दो तीन और ये चार, ये सारा हमें गाड़ी में छोड़ के जाना है। बाकी अपने अपने सूटकेस हम इंडिया ले जा रहे हैं। सर्दियों के कपड़े सारे इंडिया में रख दें क्योंकि उनकी ज़रूरत नहीं है अब बचे कुछ होगी। तो वापसी में जब आएंगे तो अपना गर्मियों के कपड़े एक्स्ट्रा ले आएंगे, क्योंकि आगे की ट्रिप अभी लंबी बची हुई है भाई, छोटी नहीं है। तो जी ये इतने सारे बैग है, इनमें कुछ खास नहीं, बस कपड़े कुपड़े ही है अपने, ज़्यादा कुछ सामान नहीं है। तो ये हम गाड़ी में ही छोड़ के चले जाएंगे। ज़्यादातर गर्मियों के कपड़े हैं इसमें सारे, जो हमें मतलब ट्रिप से आके ज़रूरत पड़ेगी। और जिन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है वो हम इंडिया ही ले जा रहे हैं, ताकि इंडिया में ही छोड़ के आए और गाड़ी में थोड़ा लगेज भी कम हो। चलो जी चलो भाई निकलते हैं फटाफट। मेरी प्यारी स्कॉर्पियो आखिरी बार देख लो भाई स्कॉर्पियो को, क्योंकि अब इसको thailand में ही हम टाटा बाय बाय करके वापस जा रहे हैं भैया ट्रिप छोड़ के इंडिया। हम्म, काफ़ी रीज़न तो मैंने आपको बता ही दिए थे क्यों जा रहे हैं, बस एक रीज़न मैं अभी बता नहीं सकता, एक बार वो काम हो जाएगा फिर आपको बता ही दूंगा। कैसा लग रहा है सोहन, बुरा लग रहा है? हैं इंडिया जा रहे हो ट्रिप छोड़ के बीच में, हैं
बुरा ही लगेगा। ट्रिप छोड़ के तो बुरा लग रहा है थोड़ा।
लग रहा है बुरा?
मैं सोच रहा था कि सारा ये एक ही गो में हो जाए।
और इंडिया जाने की खुशी आ, मतलब ये है राजस्थान का, बट गुड़गांव रह रहा है कई महीनों से, तो अपने जो घर है ना ये राजस्थान, नौ दस महीने बाद जाएगा।
वो तो है ही, क्योंकि मैं तो दस दस महीने बाद जा रहा हूँ घर भी।
और वैसे इंडिया जा रहा है ये तीन महीने के बाद। चलो जी गाड़ी स्टार्ट हो गई है, thirty four thousand two hundred twenty eight kilometre चल चुकी है अभी तक हमारी टोटल गाड़ी। Let's go भाई, डीजल भी फुल ही है। बस अब छोड़ने से पहले ना भाई इसके बैटरी टर्मिनल निकाल के जाने पड़ेंगे, क्योंकि पीछे से कोई स्टार्ट करने वाला तो होगा नहीं, इसलिए टर्मिनल निकाल देंगे ताकि जब भी आए पंद्रह सोलह दिन बाद अपना बैटरी चार्ज रहे सीधा। और अगर कोई सोहन जैसा बंदा स्टार्ट भी करे तब भी दिक्कत है। ये भाई सब रोज़ ऑन कर देते थे, जिससे कि हमारा डी एफ फिल्टर, मैंने नहीं, मैंने कहा रेगुलर स्टार्ट कर देना, ये थोड़ी रोज़।
जैसा आपने बोला वैसा ही तो करूँ। हाँ।
अब मैंने बोला रेगुलर व्लॉग्स आएंगे, ये तो नहीं बोल रहा ना कि रोज़ व्लॉग्स आएंगे।
<laughs> ये तो आपकी गलती है।
देखा दिमाग खेल जाता हूँ मैं, <laughs> बहुत बड़ा खिलाड़ी हूँ मैं।
कोई नहीं, पागल बनाने का इरादा है आप।
<laughs> नहीं नहीं भाई, बस डी एफ वाले फिल्टर की वजह से नुकसान बहुत हुआ पैसों का, और दिन भी वेस्ट हुए थे। अब ये गाड़ी निकालने में थोड़ी सी दिक्कत आएगी, आगे पीछे दोनों तरफ गाड़ी है भाई, थोड़ा सा ध्यान से हट जाओ। थोड़ा सा गलत बता दिया मैंने आपको, एक्चुअल में जो जगह है वो सिर्फ तेरह किलोमीटर दूर है यहाँ से, और अट्ठाईस मिनट दिखा रहा है, यानी आज ज़्यादा ट्रैफिक नहीं है। उस दिन मैंने चेक किया एक घंटे से ऊपर दिखा रहा था। तो बढ़िया, चलो जल्दी जल्दी पहुँच जाएंगे, प्लस बीच में अपना शूट्स भी करने हैं, वो भी निपटा देंगे टाइमली। भाई बैंकॉक में ना ये वाले टोल भर भर के ही परेशान हो गए हम तो, मतलब हाईवे तो हम चढ़ते नहीं है, और ये हाईवे ही है वैसे तो इनकी तरह से, बट भाई छोटे छोटे डिस्टेंस के लिए देख लो, आज तेरह किलोमीटर जाना है, उसके लिए यहाँ पे पचास थाई बात देने पड़ेंगे, मोटा मोटा एक सौ पच्चीस रुपये। पता नहीं क्या सिस्टम है इनका भाई। ज़्यादातर कंट्रीज़ में हाईवे जब आप यूज़ करते हो, एक्सप्रेस वे यूज़ करते हो लॉन्ग रूट में, तब आपको भरने पड़ते हैं। यहाँ तो इतने से डिस्टेंस के लिए भी दो पचास दो, तो सारे चिल्लड़ निकाल रहे हैं पहले पचास। हाँ चलो जी, और देखो बैरिकेड वगैरह कुछ नहीं होता, डायरेक्टली बस चले जाओ ऐसे ही पे करके। बहुत भर चुके हैं भाई पिछले मतलब चार दिन से हम बैंकॉक में हैं, मेरे ख्याल से नाना करते हुए भी चार सौ पाँच सौ थाई बात तो भर ही दी होंगे, मतलब बारह तेरह सौ रुपये। और किसी काम का नहीं भाई, हाईवे यूज़ थोड़ी कर रहे हैं हम इतना, हम कितना जाते हैं दस बारह किलोमीटर जाते हैं बस, ये इतने से के लिए पे करो बैठ के।
बस भाई पहुंच ही गए हम लोकेशन जहाँ पर आए गाड़ी छोड़ने। और यार उनकी सोसाइटी है जो घर है वो मैं व्लॉग में नहीं दिखा सकता, ऑब्वियसली प्राइवेसी रीजंस उनके भी। तो जब बेसमेंट होगी या जहाँ भी पार्किंग होगी बस गाड़ी खड़ी करते हुए की क्लिप ले लेंगे अंदर, लेकिन बाहर सोसाइटी के नहीं बनाऊंगा मैं, ठीक है जी। तो हम करते हैं जुगाड़, फिर मिलता हूँ आपसे। तो भाई गेट खोल रहे हैं ये अपने कार्ड लगा के ना। चलो भाई लेट्स गो। बिल्डिंग के अंदर तो आ चुके हैं, अब जहाँ उन्होंने बुलाया वहाँ जा रहे हैं बस हम खड़ी करके फिर टाटा बाय बाय कर देंगे भाई गाड़ी नू अपनी, और यहाँ से कैब पकड़ के चले जाएंगे। चलो भाई वो आ गए हैं अपने ड्राइवर के साथ, गाड़ी खड़ी करवा रहे हैं। स्लॉट पार्किंग तो सही है भाई, खाली पड़ी है ऑलमोस्ट यहाँ पे, तो अपनी गाड़ी को दिक्कत नहीं होगी। ऊपर से कवर्ड पार्किंग है तो 20 दिन के लिए खड़ी भी कर देंगे ना, प्रॉब्लम नहीं है। चलो भाई पार्किंग की स्पॉट लगवा रहे हैं, लेट्स गो। बढ़िया भाई, गा, गार्ड वार्ड भी है यहाँ तो पार्किंग में ना, सेफ्टी रहेगी। कैमरे नहीं लगे हुए शायद से, कैमरे भी लगे होते तो बढ़िया होता। ठीक है भाई, कम से कम पे नहीं करना पड़ेगा, वरना 15 दिन के लिए पार्किंग के देने होते तो भाई 15-16 हज़ार रुपये तो पार्किंग पार्किंग के लग जाते अपने, तो वो पैसे बच रहे हैं अपने, बढ़िया। गाड़ी नचना हो सोहन उधर लेफ्ट वाली। तो लो भाई गाड़ी खड़ी कर दी है यहाँ पे। अब बैटरी का टर्मिनल निकाला जा रहा है इसका, क्योंकि पिछली वाली गलती फिर से नहीं करनी भाई, वरना खोलना ये पालना और ये ले आए हैं भाई, पता नहीं कौन से वाले से खुलेगा, देख लेते, बुला लो आप उनको भी, समझा देंगे। तो भाई ये दो टर्मिनल है, इसमें से कोई भी एक निकाल देते हैं बस कि बैटरी डिस्कनेक्ट हो जाए। ये वाला है, ये खुलेगा, साइज बड़ा चाहिए सोहन, चाबी दे दो, चाबी से खुल जाएगा। तो भाई ये वाला जो है टर्मिनल अपना खोल देते हैं लूज करके। ये देखो भाई निकल गया अभी ये। बस जब हम आएंगे इसको सीधा कनेक्ट करना है इस वाली चाबी से, और गाड़ी जो अपनी स्टार्ट हो जाएगी। तो अब ना बैटरी ड्रेन नहीं होएगी 15-20 दिन ना, अपने को टेंशन नहीं है फिर कोई भी। चलो जी इसको करते हैं बंद, लेट्स गो भाई। ये लो, ये संभाल के रख दो, ये चाबी ना खोए। बस मेरी शर्टें थी भाई, शर्टें निकाल ली है, बाकी तो कुछ नहीं चाहिए। बाकी ये पालना और चाबी एक यहीं पे छोड़ जा रहे हैं भाई, कोई दिक्कत होगी अगर पीछे से गाड़ी आगे पीछे करनी हो तो ये करवा देंगे, अपने को टेंशन नहीं रहेगी फिर कोई भी। और ये कंबल भाई फैला के बैग के ऊपर ढक देता हूँ, वैसे तो कुछ कीमती सामान है नहीं, खाली कपड़े ही है इसमें, बट स्टिल ढकने में क्या ही जा रहा है। चलो जी लास्ट टाटा बाय बाय गाड़ी नू। चाबी दे दो, हाँ ये रख लो, ये लो, हाँ हाँ बस लॉक कर देना, लॉक नहीं करी, अरे चाबी से हो जाएगी ना भाई। बैटरी निकाल दी तो इसका ये भी काम करना बंद हो गया। अब ये चाबी को मैनुअली लगा के हो गई, चेक कर लो वहाँ भी हो गई फोन। चलो भाई, अरे ये एक ही तरफ की होगी क्या खाली?
उधर भी नहीं हुई, उधर का भी कर दो अंदर से। चलो भाई पीछे के तो अंदर से कर दिए, ये हो ही गई थी, बस हो गई ना, ठीक। ये चाबी ले लो। चलो जी चलो, गड्डी वड्डी खड़ी करके आ गए हैं। टैक्सी बुक कर रहा हूँ, बाहर जाके सीधा जाएंगे होटल, थोड़ी देर रेस्ट करेंगे। अभी साढ़े पाँच हुए हैं और फिर आठ साढ़े आठ बजे जाएंगे भाई। कहाँ पर हम जाएंगे जी? सुकुमवित वाले एरिया में, क्योंकि वो अभी तक हमने एक्सप्लोर नहीं किया। वहाँ नाना प्लाजा है और एडल्ट नाइट लाइफ के लिए भी वो स्ट्रीट काफ़ी फेमस है, तो थोड़ा बहुत शूट करके आपको भी दिखा देंगे वहाँ। सोसाइटीज़ के बाहर ना भाई देखो इस तरह के गार्ड लगे हुए हैं, जो भी गाड़ियाँ सोसाइटी में घुसना है ना तो यही रुकवाते हैं बाकी बाकी गाड़ियों को, ताकि अंदर बंदा घुस सके। इंडिया में भी जो बड़ी बड़ी सोसाइटीज़ है वहाँ पे भी ऐसा है, बट यहाँ लगभग हर सोसाइटी में है भाई। और लोग इतने अच्छे हैं ना भाई यहाँ के, मतलब गार्ड हो गए, जितने भी नॉर्मल लोग हैं, सब लोग हाथ जोड़ के नमस्ते नमस्ते बोल रहे हैं भाई। सही है सीन मैंने कहा। बाकी टैक्सी बुक हो चुकी है भाई, आने ही वाली है, लेट्स गो। तो भाई एक दिक्कत हो गई थी बहुत बड़ी, ट्रैफिक से लड़ झगड़ के भाई हम सात बजे अपने फ्लैट पहुंचे और आके देखा कि चाबी तो हमने जो अपार्टमेंट की चाबी थी वो गाड़ी में ही छोड़ दी। फिर बाइक करके भाई वापस गए, लेकर आए और अब साढ़े आठ बज चुके हैं। बहुत गंदा ट्रैफिक लगता है भाई बैंकॉक में। सुबह जाने में पच्चीस मिनट लगे थे, अभी आने में डेढ़ घंटा लग गया, इतनी ज़्यादा भीड़ होती है। तो अब सामान सुमान रख के सुसु सुसु करके निकल रहे हैं भाई नाना प्लाजा। पौआ चढ़ा रहे हो आज तो संतरा, क्या बात है। हाँ हाँ, यहाँ से भी वापस टैक्सी करनी पड़ेगी और फिर ट्रैफिक से लड़ झगड़ के पहुंचेंगे भाई। बड़ा बुरा हाल है सही में। अपनी गाड़ी थी तो मस्त था कम से कम, बढ़िया टैक्सी में ये फ़ायदा है कि चलानी नहीं पड़ती ट्रैफिक में, आराम से बैठ जाओ बस। हमारे होटल के जस्ट नीचे ही ना ये नाइट मार्केट लगती है, काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती हैं यहाँ पे, फ्रूट्स वगैरह और खाने की चीज़ें भी। बट वही है, मतलब नॉन वेज वगैरह ज़्यादा मिलता है, वेज तो नहीं है यहाँ पे कुछ भी। मैं अभी भाई फ़िलहाल ले रहा हूँ एक कोकोनट शेक, यहाँ पे बना रहे हैं ये दूध वाला। ये क्या चीज़ है पता नहीं भाई। बाकी सेब वेब भी पड़े हुए काफ़ी सारे मिल रहे हैं। थर्टी थाई बात का है शायद से ये शॉप है। और वो सामने हमारी सोसाइटी है भाई। एक ये मफिन लाए है भाई यहाँ पे, केले का मफिन। हम्म, अच्छा है भाई, मीठा कम है बट सही है। तो लो जी हम पहुंच गए हैं, ये है सुकुमवित फोर का एरिया और इसी लाइन में आगे जाके है नाना प्लाजा। पता नहीं भाई अंदर वीडियो बनाने देंगे या नहीं देंगे, कोशिश करेंगे थोड़ा बहुत दिखाए, क्योंकि ये जो नाना प्लाजा था ना ये पहले तो एक शॉपिंग सेंटर हुआ करता था, बट अब ये जो है वो पूरा का पूरा भाई रेड लाइट एरिया बन चुका है यहाँ पे, समझ रहे हो ना, मतलब रेड लाइट एरिया, तो इसलिए चलते हैं भाई। काफ़ी भीड़ भड़क्के वाला एरिया भाई, और कैफेज वगैरह भी ना काफ़ी है यहाँ आसपास, और साथ ही साथ होटल भी मिल जाएंगे आपको इधर ही। इंडियन रेस्टोरेंट भी है, टैटू भी है काफ़ी जगह। तो चलते हैं जी। तो जी ये है नाना प्लाजा, आप देख सकते हो, बट यहाँ तो भाई चेकिंग चल रही है, आईडी प्रूफ मांग रहे हैं। दोनों पासपोर्ट हम होटल में छोड़े हैं क्योंकि यहाँ लाना सेफ नहीं था। तो मेरा तो इन्होंने मतलब फोन में देख लिया क्योंकि मैं 26 का हूँ, बट सोहन भाई इसका 2003 का डेट ऑफ बर्थ है, तो ये 23 साल से कम का है। तो इसका कह रहे हैं कि ओरिजिनल आईडी प्रूफ दिखाओ। अब ओरिजिनल आईडी प्रूफ होटल में इतनी दूर कौन जाएगा, क्या करे फिर?
यहाँ घूमते हैं और जगह।
मेन तो यही घूमना था। चलो पागल हो क्या, तो तुम वेट करो फिर आऊँ मैं, ठीक है?
चलो लेके आते। मैं अकेला यहाँ रह के क्या
10-15 मिनट में आ जाऊंगा, वेट करो, फोन ऑन रखना, फोन चोरी बहुत होते हैं तो ध्यान से, समझ गए? चलो जी, चलो मैं होता हूँ भाई, शूट कर लूंगा थोड़ा बहुत। भाई अंदर तो स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन है, फोटो भी नहीं ले सकते, वीडियो भी नहीं बना सकते, बहुत ज्यादा स्ट्रिक्टनेस है। तो मैं तो बस चक्कर मार के आ गया बाहर ही 5 मिनट में ही, शूट तो कर ही नहीं सकते, जब फायदा क्या फिर। अरे शॉपिंग वॉपिंग भी कर सकते हो आप, ये देखो भाई चीजें मिल रही है। सोहन को मैं बोल के गया था 10-15 मिनट में आ रहा हूँ, वो पता नहीं किधर निकल गया, उसका फोन भी नहीं लग रहा। मैं आ गया लिटरली 5 मिनट से भी पहले। सही है, आप ऐसे आओ एंजॉय करो। यहाँ पे आ गया, मिल गया, क्या बात है। हाँ तो यहाँ के ना गोगो क्लब्स बहुत ज्यादा मतलब फेमस है, अंदर काफी गोगो खेलने के लिए अंदर बहुत सारे क्लब्स है, ड्रिंक व्रिंक कर सकते हो, और वैसे भी काफी सारे मतलब पब टाइप के भी बने हुए, क्लब्स भी बने हुए हैं।
वो खेलने के लिए।
तो ज़्यादा कुछ खास नहीं, जाना है वैसे ही एक्सप्लोर करो, पर वीडियो नहीं कर सकते। बड़ा बड़ा बोर्ड लगा रखा है और हर जगह भाई सिक्योरिटी गार्ड भी खड़े कर रखे हैं कि कोई भी फोटो या वीडियो ले तो धर के चपेड़े ही चपेड़े मारो उसको, <laughs> तो इसलिए रिस्क नहीं लेना। चलो फिर खाना ही खा लेते हैं, भूख लग रही है, लेट्स गो। अरे बादशाह भाई का क्लब है यहाँ पे, तो देख रहे हो बादशाह क्लब इसी के जस्ट साइड में है, स्पाइस इंडियन रेस्टोरेंट। पूरा चक्कर मार भी है भाई रोड का, हम उससे ज्यादा कुछ कर नहीं सकते तो खाना ही खा लेते हैं ज्यादा से ज्यादा, और क्या करेंगे, और या फिर मसाज करवा लो अपना, यही दो चीज़ है बस। भाई वेज नॉन वेज दोनों ही है यहाँ पे, ऑर्डर कर लेते हैं, भूख लग रही है वैसे भी, सुबह से कुछ ज़्यादा खास खाया नहीं, बस छोले भटूरों के अलावा। लो जी लो खाना आ गया है, सब्जी चावल बटर नान और साथ में प्याज खाते हैं भाई। इनका नान अच्छा भाई, जहाँ पे हमने परसों और कल खाया था ना, उनका नान बड़ा अजीब सा था, पतला पतला सा। चलो जी चलो, पेट पूजा डन, मस्त पेट भर गया है।
चलो जी चलो वापस से आ गए हैं अपार्टमेंट में। गाड़ी हो नहीं पा रही थी और महंगी भी थी तो दो अलग अलग बाइक कर ली, एक में सोहन आ गया एक में मैं आ गया। अब चल के भाई पैकिंग शैकिंग कंप्लीट करते हैं, क्योंकि कल तीन बजे की फ़्लाइट है तो उसके लिए बारह बजे एयरपोर्ट पहुंचना पड़ेगा और यहाँ से लगभग आधे घंटे का है एयरपोर्ट, तो मोटा मोटा वही साढ़े ग्यारह बजे कटना पड़ेगा यहाँ से। तो सुबह हम लेट उठते हैं इसलिए रिस्क नहीं लेना, बैग वैग सारा अभी पैक करके सोएंगे ताकि सुबह सीधा उठे और कट ले एयरपोर्ट के लिए टैक्सी बुक करके। चलो जी जल्दी जल्दी चलते हैं, पैकिंग शैकिंग करें। वैसे तो भाई ज़्यादा सामान फैला नहीं हुआ, लैपटॉप में देख रहा था शार्क टैंक इंडिया यूट्यूब पे, क्योंकि सोनी वाली ऐप तो चलती नहीं है। और ये अपनी बाकी ड्राइंग्स है भाई, जो घर का काम वाम चल रहा है उन्हीं का ही इंटीरियर डिज़ाइनर बना हुआ मैं यहाँ पे <laughs> अलमीरज वगैरह डिज़ाइन कर रहा था। तो ये बैग तो कल ही सुबह होगा जब मैं नहा धो लूँगा, कपड़े वगैरह निकाल लूँगा सब, ये पैक कर देते हैं। एक्चुअल में पैक भी नहीं, लैपटॉप तो सुबह ही डालूंगा, अभी तो मैं वीडियो शेड्यूल कर रहा हूँ कल के लिए। बट ये जो हेडफोन्स वगैरह ये डाल देता हूँ सब कुछ। पासपोर्ट की भी हालत भाई आपको बताई थी थोड़ी ख़राब है, मेरा वाला तो फिर भी ठीक है, सोहन वाले पासपोर्ट की तो कुछ ज़्यादा ही है, देखो धजिया सी उड़ी पड़ी है भाई, पानी गिर गया था इसमें। तो होपफुली एयरपोर्ट में कोई दिक्कत ना आए भाई इसको लेके। एक ये पूरी की पूरी कोक की बोतल पड़ी है भाई, जो पता नहीं हम क्या करेंगे। एंड यहाँ पे आम पड़े हुए हैं दो, तो आम खा लेता हूँ चलो। वैसे ये बैग भी मैं सोच रहा हूँ सुबह ही पैक करूँ, क्योंकि अभी सब कुछ चार्ज पे लगाना है भाई। हेडफोन्स भी कल फ्लाइट में ज़रूरत पड़ेगी। दोपहर की फ्लाइट है ना तो नींद भी नहीं आती फिर फ्लाइट में। मेरा यही है सीन भाई, एक बार मैं उठ जाऊँ ना फिर पूरे दिन में मेरे को नींद नहीं आएगी, रात को ही सोता हूँ मैं सीधा डायरेक्ट। तो अगर रात की या सुबह अर्ली फ्लाइट होती कि जिसमें नींद पूरी नहीं हुई तो, तो मैं फिर चार घंटे सो जाता फ्लाइट में। बट अब कुछ मूवी वूवी डाउनलोड करनी पड़ेगी अपने आईपैड में और वही देखूंगा रास्ते पर। बाकी चलो यार खत्म करते हैं इस वाले ब्लॉग को। I know थोड़ा छोटा ब्लॉग बना होगा बट ठीक है, ज़्यादा कुछ था नहीं। मैंने सोचा वहाँ नाना प्लाजा में वीडियो बन जाएगी बट बन नहीं पाई, तो फिर जितना है मैनेज कर लेना भाई। खत्म करते हैं ब्लॉग को, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में सीधा इंडिया। और till then good bye and as always, तीखे रास्तों पर नहीं पड़ना फीका। बाय।